नमस्कार साथियों, मैं हूं संतोष जावरिया और आप देख रहे हैं Anupam Education चैनल। हमारे चैनल पर आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो के अंतर्गत हम क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स के Model Question Paper की चर्चा करेंगे और इस मॉडल प्रश्न पत्र की विशेषता ये है कि ये नवीनतम ब्लू प्रिंट पर आधारित है और इस नवन नवीनतम ब्लू प्रिंट पर आधारित प्रश्न पत्र ही 2020-21 की परीक्षा में पूछा जाएगा। और यह जो प्रश्न पत्र डिजाइन किया गया है यह पूर्णतः ब्लू प्रिंट का विस्तार से अध्ययन करने के पश्चात बनाया गया है। तो यहाँ पर हम पेपर के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण निर्देश पढ़ लेते हैं। पहला निर्देश है कि संपूर्ण प्रश्न पत्र को तीन खंड अ, ब, स में विभाजित किया गया है। दूसरा खंड है, खंड अ में वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को समाविष्ट किया गया है और ये प्रश्न एक से लेकर चार तक के प्रश्न हैं। खंड ब विषय आधारित प्रश्नों को, खंड ब में विषय आधारित प्रश्नों को समाविष्ट किया गया है, इसमें प्रश्न नंबर पाँच से सात तक है। उसके बाद खंड स जो है उसमें विश्लेषणात्मक प्रश्नों को समाविष्ट किया गया है और प्रश्न नंबर पाँच से आठ तक है। यहाँ पर मैं ये बता दूं कि प्रश्न नंबर एक से चार तक के जो प्रश्न हैं वो ऑब्जेक्टिव वाले हैं, एक अंक वाले इसमें प्रश्न है। जो भी प्रश्न है उसमें उप प्रश्न जो होंगे वो एक एक अंक वाले रहेंगे और जो खंड ब में प्रश्न है वो तीन तीन अंक वाले रहेंगे। खंड ब जो हमारा है ये उसमें जो प्रश्न है वो तीन तीन अंक वाले रहेंगे और खंड ब पाँच से सात तक के प्रश्न जो है हैं। और उस खंड आठ, खंड स जो है उसमें आठ से दस तक जो प्रश्न है वो चार चार अंक वाले रहेंगे और किस तरह से प्रश्न रहेंगे वो हम आपको आगे दिखा देते हैं। हालांकि इस प्रश्न पत्र का मैं ऑब्जेक्टिव पेपर है उसका सॉल्यूशन आपको करके अगले वीडियो में दिखाऊंगा। यहाँ पर मैं आपको केवल प्रश्न बताना चाहूँगा ताकि आप खुद चिंतन करें और उनके सही जवाब क्या है वो आप जानने की कोशिश करें। तो देखिए, सही विकल्प का चयन कीजिए। धारिता का विभव सूत्र क्या है, तो इन चार ऑप्शंस में आपको सिलेक्ट करना है। और उसके बाद अगला है चुंबकीय आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या है, ये प्रश्न है। और नार गेट का बुलियन व्यंजक क्या है, तो इसके लिए चार ऑप्शंस आपके सामने इस तरह से है। विषुवत रेखा पर नमन कोण का मान कितना होता है, इन चार ऑप्शंस में आपको सिलेक्ट करना है। भारत में घरों में सप्लाई की जाने वाली धारा की आवृत्ति क्या है। इस तरह से इस पहले प्रश्न के अंदर पांच प्रश्न पूछे गए थे एक एक अंक वाले। अगला प्रश्न है सही जोड़ी बनाइए। तो सही जोड़ी बनाइए, तो सही जोड़ी क्या है, ये आपको यहाँ दिए गए हैं, इनके सम्मुख इनको बनाना है।
अगला प्रश्न है सत्य असत्य बताइए। तो देखिए यहाँ बाय मिस्टेक कुछ गलत लिखा गया है, इसे सत्य असत्य मानना। उसमें एक एक नंबर के पांच प्रश्न हैं और वो प्रश्न क्या है वो आपको मैं बताता हूँ। नॉट गेट में दो निवेशी और एक निर्गत सिग्नल होता है। जेनर डायोड वोल्टेज नियामक युक्ति है। पी प्रकार के अर्धचालक में बहुसंख्यक आवेशवाहक इलेक्ट्रॉन होते हैं। मैंने इस प्रश्न पत्र को हिंदी और इंग्लिश मीडियम के छात्रों को ध्यान में रखकर बनाया है, इसलिए क्वेश्चन को इंग्लिश में भी दिया गया है। लेकिन मैं यहाँ पर आपको सीधे सीधे प्रश्न हिंदी माध्यम के छात्रों को ध्यान में रखकर बता रहा हूँ। अगला प्रश्न हमारा है, सभी गेट द्विआधारी संख्या पर आधारित होते हैं और परम एच परमाणु की आयनन ऊर्जा तेरह दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। अगला प्रश्न है चौथा, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर एक शब्द एक वाक्य में दीजिए। इसमें एक एक अंक के छह प्रश्न पूछे गए हैं। एन ए एन डी गेट यानी नंद गेट का लॉजिक प्रतीक बनाइए। धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की? लॉरेंज बल क्या है? इसी के अगले क्रम में किसी संधारित्र में ऊर्जा कहाँ और किस रूप में रहती है? उससे अगला क्वेश्चन है, निम्न चित्र में क्वेश्चन के स्थान पर, क्वेश्चन चिन्ह के स्थान पर धारा का मान क्या आएगा, मतलब आपको ये मान ज्ञात करना है। अगले तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें एक से चार नंबर, एक से प्रश्न नंबर एक से लेकर चार तक दिए हैं। किसमें? खंड अ में एक से चार यानी खंड अ में एक से चार तक प्रश्न दिए गए हैं। और ये इसके अंदर जो प्रश्न है ये एक एक अंक वाले हैं। इस तरह से इक्कीस अंक के हुए हैं। इक्कीस अंक से कैसे हुए हैं कि शुरू के तीन प्रश्न पाँच पाँच नंबर वाले हैं और ये चौथा प्रश्न जिसमें छः अंक दिए थे, इस तरह से इक्कीस अंक के हो गए हैं। आगे चलिए, यहाँ पर जो है इसी का जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ था उसका लास्ट वाला पार्ट शायद बच गया था। किसी तार को खींच कर उसकी लंबाई को दोगुना कर दी जाए तो प्रतिरोध कितना गुना हो जाएगा। अब खंड ब आता है। खंड ब में तीन तीन अंक वाले प्रश्न आपको हल करने हैं और खंड ब में पांचवा सॉरी पांचवा, छठा और सातवां प्रश्न है। इसमें कुछ आपको प्रश्न दिए जाएंगे, उसमें से कुछ प्रश्न हल करने रहेंगे, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर आप निम्नलिखित प्रश्नों में निम्नलिखित प्रश्न में से किन्हीं दो प्रश्नों को लिखिए और उनके उत्तर पचहत्तर से सौ शब्द में आपको लिखना है। और ये तीन तीन अंक है, इसलिए छः अंक होते हैं। ये ती-, ये प्रश्न क्या है? विद्युत क्षेत्र रेखाओं व चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में तीन अंतर लिखिए। धारावाही वृत्ति कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए। शंट क्या है, इसके सिद्धांत को समझाइए। इस प्रश्न पत्र में हमने महत्वपूर्ण प्रश्नों को समाविष्ट किया है, लेकिन इसके बावजूद भी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, प्रश्न बच गए हैं, जिन्हें हम अगले Model Question Paper में आपको दिखाएंगे। तो आइए अगला क्वेश्चन हमारा छठा है, निम्न में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर पचहत्तर से सौ शब्द में लिखिए। ये भी तीन तीन अंक के दो प्रश्न, इस तरह से छः अंक के हैं। और ये है फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम को समझाइए और कला संबंध स्रोत क्या है इसके लिए शर्त लिखिए। विद्युत चुंबकीय तरंग के तीन गुण लिखिए और बूस्टर का नियम लिखकर सिद्ध करो कि परावर्तित किरण और अपवर्तित किरण परस्पर लंबवत होती है। उसी के अगले क्रम में इसी सेक्शन बी का सातवां प्रश्न है, वो इस तरह से है। निम्नलिखित में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर पचहत्तर से सौ शब्द में लिखिए। तीन तीन अंक है, इस तरह से नौ अंक हो गए और प्रश्न आपको दिए गए हैं यहाँ पर चार, जिसमें से आपको तीन को अटेम्प्ट करना है। पिछले वर्ष जो प्रश्न पत्र आया करते थे उसमें एक मेन प्रश्न, उसके अथवा में आर प्रश्न हुआ करता था, लेकिन अब यहाँ पर पूरे ग्रुप के रूप में क्वेश्चन दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न क्या है, R and and not gate को परिभाषित कीजिए। कार्यफलन, देहली आवृत्ति और आवृत्ति सॉरी इलेक्ट्रॉन वोल्ट को परिभाषित परिभाषित कीजिए। एन प्रकार और पी प्रकार के अर्धचालक में तीन अंतर लिखिए। चार हजार एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य वाले फोटॉन की ऊर्जा की गणना कीजिए। सेक्शन सी जो आता है, सेक्शन सी में आपको चार चार अंक वाले प्रश्न रहेंगे। तो ये प्रश्न कौन कौन से चार चार अंक वाले किस तरह से दिए जाएंगे जरा देखिए। क्वेश्चन नंबर आठ है, इसमें आपको कुछ प्रश्न दिए गए हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ। एक दो तीन चार प्रश्न आपको दिए गए हैं। इन चार प्रश्नों में से आपको दो प्रश्न हल करना है। हो सकता है कि वार्षिक परीक्षा में आपको तीन प्रश्न में से दो प्रश्न दे, है ना, तो आप ये परीक्षा के ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर देखिए अमीटर और वोल्टमीटर में कोई चार अंतर लिखिए, ये चार अंक का प्रश्न है। भूचुंबकीय तत्व से आप क्या समझते हैं, ये चार अंक का प्रश्न है। और समांतर पट्ट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए, ये चार अंक का है। और गाउस की प्रमेय लिखकर सिद्ध कीजिए, चार अंक का है। प्रश्न चार दिए हैं, लेकिन आपको इसमें से किन्हीं दो प्रश्नों को हल करना है। हो सकता है कि वार्षिक परीक्षा में तीन प्रश्न दी जाए, उनमें से दो को हल करना रहे। साथ ही आपको शब्द सीमा का ध्यान रखना है, 120 से 150 शब्दों की सीमा में आपको जवाब देना है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नौ, ये भी आठवें प्रश्न की तरह है, इसमें भी दो प्रश्न हल करना है और चार दूने आठ अंक के हो जाएंगे। यहाँ देखिए यंग के दूसरे प्रयोग में फ्रिंज की चौड़ाई के लिए व्यंजक और एसी परिपथ के लिए सिद्ध करो कि P A V V R M S into I R M S equal to cos into cos phi. अगला है एल सी आर परिपथ के लिए निम्न के मान ज्ञात कीजिए, परिणामी वोल्टेज, प्रतिबाधा, कलांतर, अनुनादी आवृत्ति।
यहाँ पे एक न्यूमेरिकल दिया गया है, एक बंद लूप से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स का समीकरण निम्नानुसार है। तो टी बराबर दो सेकंड पश्चात प्रेरित विद्युत बल की गणना कीजिए। अगला क्वेश्चन दसवां अंतिम प्रश्न है इस प्रश्न पत्र का, जिसमें चार प्रश्न दिए गए हैं, पांच प्रश्न दिए गए हैं, तीन प्रश्न आपको अटेम्प्ट करना है। देखिए पांच में से तीन इस तरह के लाट में प्रश्न दिए जाएंगे। तो आइंस्टीन के प्रकाश विद्युत समीकरण की स्थापना कीजिए, प्रकाश विद्युत प्रवाह के नियम लिखिए। अब यह नियम कितने होते हैं, चार, तो चारों के चारों लिखना है, इसलिए चार अंक में दिया गया है। पीएन संधि डायोड की अर्ध या पूर्ण तरंग दृष्टिकारी के रूप में कार्यविधि विद्युत परिपथ सही समझाइए। और पीएनपी ट्रांजिस्टर की उभयनिष्ठ उत्सर्जक विधा में प्रवर्धक के रूप में कार्यविधि विद्युत परिपथ सही समझाइए। लास्ट क्वेश्चन है, एन एन डी गेट और नॉर गेट से नॉट गेट, एंड गेट और आर गेट कैसे प्राप्त करते हैं, बूलियन व्यंजक, प्रतीक और सत्य सारणी बनाइए। इसी तरह से हम अगले अन्य विषय के जो है मॉडल प्रश्न पत्र भी आपको प्रस्तुत करेंगे, लेकिन आपको उपलब्ध करवाएंगे, लेकिन इसके लिए आपको Anupam Education चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। साथ ही आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे इस वीडियो को अपने मित्रों, अपने रिश्तेदारों को भी आप सेंड करें ताकि उन तक ये वीडियो पहुंच सके और हमारी मेहनत का प्रतिफल हमें मिल सके। इसको बनाने के लिए हमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ी है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइप करना पड़ा है और जो परीक्षा उपयोगी, परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो हमें सेलेक्ट करने पड़े हैं और तब जाके हम इस प्रश्न पत्र को आप तक बना पाए हैं और भेज पाए हैं। तो हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। जय हिंद, जय भारत।